Hello everyone, welcome to the Zorawar classes. और आज हम करेंगे अपने नेक्स्ट टेन क्वेश्चंस। और आज का जो टॉपिक रहेगा वो बेसिकली जेंडर पर फोकस्ड है, है ना। जेंडर प्लस में इंक्लूसिव एजुकेशन है ना। इंक्लूसिव एजुकेशन तो हम सीख ही रहे हैं, लेकिन इंक्लूसिव एजुकेशन का पार्ट है जेंडर, ठीक है। ये इंक्लूसिव एजुकेशन का ही पार्ट है, यानी कि समावेशी शिक्षण का पार्ट है। लिंग, जो लिंग की धारणा है, उसका जो पूरा कंसेप्ट है, उससे रिलेटेड जितने भी आपके मतलब पेडागोजी में या सीडी में क्वेश्चंस बनते हैं, उस टाइप के क्वेश्चंस मैं आपको कराऊंगी। और आज के जो क्वेश्चन है उनमें से पांच या छह क्वेश्चन स्टार्टिंग के वो मैंने खुद फ्रेम किए हैं, वो किसी एग्जाम में नहीं पूछे गए हैं। मतलब बेसिक मोटिव यही था कि आपको थोड़ी सी जनरल टर्म समझ में आ जाए, ठीक है। तो हम उन टर्म्स को देखेंगे और कुछ लास्ट के दो तीन क्वेश्चन जो I think Dsssb exam से लिए हैं मैंने, जो Dsssb के एग्जाम में आए हैं, तो इस तरह का पैटर्न आज की वीडियो में रहेगा। और दूसरी चीज ये कि भाई आपको साथ साथ आंसर करना है, अगर आपको पता है, अगर नहीं पता है तो ऑब्वियसली मैं एक्सप्लेन आपको करती हूँ, उसके नोट्स बना लेना, ठीक है। तो चलिए फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। A person's perception of the self as relatively masculine और फेमिनिन कैरेक्टरिस्टिक्स is called. तो भाई जब व्यक्ति की खुद की जो एक धारणा होती है कि वो मर, आ, मतलब मेल है कि फीमेल है, ठीक है, इस विशेषताओं के रूप में जो व्यक्ति की धारणा बन जाती है, ठीक है, तो उसको हम क्या कहते हैं, ठीक है। तो gender stereotyping, gender identity, gender role से जेंडर डिस्क्रिमिनेशन, लिंग रूढ़िवादिता भी बोलते हैं जेंडर स्टीरियोटाइपिंग को, या फिर लिंग रूढ़िबद्धता भी बोलते हैं। जेंडर आइडेंटिटी मतलब आपकी लिंग पहचान, लिंग भूमिकाएं या फिर लिंग भेदभाव, ठीक है। क्वेश्चन से तो ये क्लियर हो रहा है कि भाई ऑप्शन नंबर डी तो हो नहीं सकता, लिंग भेदभाव तो यहाँ पे कुछ हो नहीं रहा है। अब बात करते हैं बाकी तीन ऑप्शंस के बारे में। तो जेंडर स्टीरियोटाइपिंग वो होती है जब आपकी पहले से कुछ धारणा सेट होती है ना, आपका जो आ, एक सोच होती है वो बायस्ड होती है पहले से, आपको पता होता है कि ठीक है भाई ये मेल को ही करना चाहिए, ये फीमेल को ही करना चाहिए और ऐसा ही चलता रहा है, ऐसा ही करना है, ठीक है। ये आपकी कुछ लिंग रूढ़िबद्ध धारणाएं होती हैं जो आप पहले से मन में बनाकर चलते हैं, ठीक है। आपके सामने फिर अगर लड़की आएगी तो आप उसको उसी तरीके से ढालने की कोशिश करेंगे, लड़का आएगा तो आप उसी रोल में ढालने की कोशिश करेंगे, ये भी नहीं है, ठीक है। अब बात आती है जेंडर रोल्स की और जेंडर आइडेंटिटी की। तो यहाँ पर बात की गई है पहचान की, एक व्यक्ति की अपने बारे में एक धारणा, वो उसकी पहचान कर रहा है कि हाँ भी ये मैस्कुलाइन है या फीमेल कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, ठीक है। ये तो ये होती है जेंडर आइडेंटिटी आपकी अपने बारे में, ठीक है। आपकी खुद के बारे में जो धारणा होती है मर्दाना या फिर स्त्री विशेषताओं को लेकर, उसको हम बोलते हैं gender identity. Okay, gender role तो भाई जेंडर आइडेंटिटी पता चल गई, जेंडर स्टीरियोटाइपिंग होगी, फिर आपको कुछ रोल असाइन हो जाते हैं सोसाइटी में कि ये रोल आपको करनी है, ओके। उसके बाद नेक्स्ट देखते हैं, a full understanding of the biologically based permanence of gender, ठीक है। भाई जब बच्चे को एक पूरी तरह से जैविक रूप से आधारित स्थायित्व आ जाता है, मतलब उसको ये पूर्ण समझ आ जाती है कि ठीक है मेरा जेंडर फिक्स्ड है और वो चेंज नहीं हो सकता है, अगर मैं मेल हूं या फिर मैं बॉय हूं तो मैं बॉय ही रहूंगा जिंदगी भर, अगर मैं फीमेल हूं है और अगर मैं गर्ल हूं, ठीक है, तो मैं वही रहूंगी जिंदगी भर, ठीक है। ये एक धारणा होती है बच्चों में जो फिक्स हो जाती है। देखो कोलबर्ग कहते थे कि छह से सात साल तक जो बच्चा होता है, मतलब इससे पहले का जो बच्चा है उसके अंदर ये धारणा जो है वो फिक्स नहीं हो पाती है, तो वो फ्लक्चुएट करती रहती है। अगर वो लड़का जो है लड़की के कपड़े पहन लेता है तो उसको लगता है कि मैं लड़ लड़की बन गया हूँ। और लड़की अगर लड़के के कपड़े पहन लेती है तो उसको लगता है कि मैं लड़का बन गई हूँ। कुछ धारणाएं जो होती है फ्लक्चुएट करती रहती है, कभी उसको लगता है मैं लड़का हूँ, कभी लगता है लड़की हूँ, ठीक है। आप जब भी पूछो कि आप लड़के हो कि लड़की हो, कभी वो बोलेगा मैं लड़की हूँ, जो उसको जो बोल देगा नहीं आप तो लड़के हो तो वो लड़का ही बोलेगा। तो इस तरह की चीजें होती रहती हैं। मतलब ये कोहलबर्ग का कहना था कि इससे पहले की उम्र के जो बच्चे होते हैं छह सात, मतलब ऑब्वियसली इसमें वेरिएशन हो सकता है, हो सकता है कुछ बच्चों में चार पांच साल की उम्र तक जो अंडरस्टैंडिंग आ जाती है। लेकिन कोहलबर्ग ने इसका जो एग्जाम्पल दिया था वो क्यों दिया था, ये कहते हैं कि इस समय तक का जो बच्चा होता है उसके अंदर कंजर्वेशन, जिसको हम संरक्षण बोलते हैं, जो पियाजे की टर्म है ना कंजर्वेशन, जिसमें आपका रिवर्सिबिलिटी और डिसेंट्रेशन दोनों आता है, ठीक है। ये दोनों धारणाएं जो है बच्चे में विकसित नहीं हो पाती है छह सात साल के बच्चे में, इसलिए उसके अंदर जो है ये मेल और फीमेल को लेकर जो धारणा होती है वो फिक्स नहीं होती है। ओके, तो कंजर्वेशन के आप सभी को पता है कि दो पार्ट होते हैं, एक तो होता है रिवर्सिबिलिटी कि आप कितना रिवर्स बैक जाके सोच सकते हैं, और दूसरा होता है डिसेंट्रेशन, मतलब एक चीज पे सेंटर्ड ना होके आप सारे चीजों को देखें, सारे डायमेंशन को देखो, वो होती है आपका डिसेंट्रेशन। तो ये बच्चे में डेवलप नहीं हो पाता है, इसलिए बच्चे में ये जो जेंडर का एक परमानेंस होता है ना बायोलॉजिकली बेस्ड, कि हमें बायोलॉजिक बायोलॉजिकली जो है हमारा फिक्स हो चुका है, हम ये बदल नहीं सकते हैं, तो ये धारणा फिक्स नहीं हो पाती है। तो कब फिक्स होती है और फिक्स हो जाती है तो उसको हम क्या कहते हैं, ये आपको बताना है। देखो इसमें बेसिकली मैंने बताया ना छह सात साल के बाद का जो बच्चा है उसमें फिक्स हो जाती है, तो उसको क्या बोलते हैं, जेंडर रोल्स नहीं बोलते, स्टीरियोटाइपिंग नहीं बोलते, टिपिकलिटी भी नहीं बोलते, इसको बोलते हैं जेंडर कॉन्स्टेंसी। देखो ये कॉन्स्टेंसी यहाँ पे भक्ति आ गया गूगल ट्रांसलेट ने, आप देख लेना कॉन्स्टेंसी को शायद समरूपता कहते हैं, कुछ कहते हैं ना, एक बार हिंदी आप डिस्कस कर लेना आपस में कि कॉन्स्टेंसी को क्या कहते हैं। जेंडर कॉन्स्टेंसी जो होती है आपकी फिक्स एक तरह से बायोलॉजिकली बेस्ड परमानेंस हो जाती है आपके जेंडर की आपके दिमाग में। ये बच्चों की बात हो रही है। ओके, चलो नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है increased gender stereotyping of attitude and behaviour and its movement movement towards a more traditional gender identity. अब देखो यहाँ पर क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन को समझने की जरूरत है आपको। लिंग रूढ़िवादी रवैया और व्यवहार में और एक अधिक पारंपरिक लिंग पहचान की ओर जब आंदोलन होता है आपके मन में, तो उसको हम क्या कहते हैं। मतलब एक तरह से बहुत गहरे तरीके से ये चीजें बैठ जाती है। जेंडर स्टीरियोटाइपिंग जो एटीट्यूड होता है, बिहेवियर होता है, आपका जो रवैया होता है, व्यवहार जो होता है, उसके अंदर पूरी तरह से जेंडर स्टीरियोटाइपिंग जो है वो फिक्स हो जाता है। वो बहुत ही ज्यादा अगर मैं कहूँ तो इंटेंसिफाई हो जाता है, बहुत गहन हो जाता है, ठीक है। इसको हम बोलते हैं जेंडर इंटेंसिफिकेशन, ठीक है। ये इसका एग्जैक्ट आंसर है। देखो अब ये ज्यादा किसमें होता है, ये बहुत ज्यादा होता है जब जो लड़कियां होती है ना, अर्ली एडोलोसेंट्स गर्ल गर्ल्स होती है, जिसमें मतलब कह सकते हैं कि जो पूर्व अवस्था में होती है, किशोर अवस्था में होती है लड़कियां, उनमें बहुत ज्यादा हो जाता है कि हाँ भाई लड़कियों को सिर्फ यही चीजें करनी चाहिए। मतलब ऑब्वियसली सोशलाइजेशन का प्रोसेस है सारा, समाजीकरण की प्रक्रिया इतनी गहन तरीके से बच्चों के दिमाग में बैठ जाती है और इसका ज्यादा असर लड़कियों पर इसलिए पड़ता है क्योंकि उनको बिहेवियर ज्यादा सिखाया जाता है कि आपको ऐसे बिहेव करना है, आपको ऐसे नहीं बिहेव करना है। मतलब ये चीजें अभी सोसाइटी में प्रिवेलिंग है। ओके, तो जेंडर इंटेंसिफिकेशन इसको हम बोलते हैं। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन।
Watching her grandmother arguing with her father for going uh, on a school trip, the grandmother says, Why can't you be obedient like a girl, good girl? Who will marry you if you behave like a boy? देखो अब भाई ठीक है, बच्ची जो है विद्यालय यात्रा पर जाने के लिए कह रही थी, तो पोती अपने पिता से बहस करती है, भाई दादी की पोती बहस करती है कि मैं ऐसे करूंगी, मैं ऐसे करूंगी, तो दादी कहती है तुम अच्छी लड़की की तरह आगे कह रही क्यों नहीं हो सकती, ठीक है। फोकस करना है यहाँ पर good girl, what is the definition of good girl according to the grandmother is the matter. Okay भाई ग्रैंड मदर के अकॉर्डिंग अच्छी लड़की की क्या धारणाएं हैं उसके अकॉर्डिंग वो बोल रही है उस लड़की को कि आप एक अच्छी लड़की की तरह बिहेव क्यों नहीं कर सकती हो, है ना, तुमसे कौन शादी करेगा तुम अगर ऐसी बिहेवियर रखोगे। और ये मुझे लगता है काफी लड़कियों ने सुना होगा अपने बचपन में भी, दादी से सुना होगा, मम्मी से सुना होगा, किसी से भी सुना होगा ना, किसी रिलेटिव से भी सुना होगा, तुम एक अच्छी लड़की की तरह बिहेव क्यों ना, क्यों नहीं करती हो। तो ये जो अच्छी लड़की की धारणा होती है ये कहीं ना कहीं आपके स्टीरियोटाइप्स जो होते हैं वहां से आती है, जेंडर स्टीरियोटाइप से, कि भाई एक लड़की को ऐसे बिहेव करना चाहिए, ठीक है, आप लड़की हो तो आप ऐसे नहीं कर सकती, आप जोर जोर से मत हंसो, ठीक है, मतलब कि आप सड़क पर चल रही हो ज्यादा देर तक आप घर से बाहर मत रहो, आपको शोभा नहीं देता है, जो भी मतलब वो वाली चीजें हो गई, ठीक है। अब मैं इसके डीप में नहीं जाऊंगी, कॉन्ट्रोवर्शियल होता है हमेशा। तो this statement, ये स्टेटमेंट क्या रिफ्लेक्ट कर रही है आपको ये बताना है। ये जेंडर कॉन्स्टेंसी है, ये जेंडर स्टीरियोटाइप्स हैं about attributes of girls and boys, ये इम्प्रॉपर जेंडर आइडेंटिफिकेशन है गर्ल की, या फिर difficulties faced by families in the child rearing. देखो अब यहाँ पर ग्रैंड मदर की बात हो रही है, ग्रैंड मदर ने एक स्टेटमेंट बोली है तो ग्रैंड मदर पर फोकस कीजिए, उनके मन में जो धारणा है वो क्या दर्शा रही है आपको, ठीक है। देखो इसका जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी। ये दादी के मन में जो है जेंडर स्टीरियोटाइप्स बैठे हुए हैं, ठीक है, और उसी के अकॉर्डिंग जो अपनी वो स्टेटमेंट दे रही है, ठीक है, भाई तुम एक अच्छी लड़की क्यों नहीं बन सकती, अच्छी लड़की नहीं बनोगी तुमसे कौन शादी करेगा, है ना। वो जिद कर रही है अपने पापा के साथ किसी चीज के भाई, तो वो कह रही है कि ये ऐसी जिद थोड़ा ना लड़कियां थोड़ी करती हैं ऐसी जिद, अच्छा नहीं लगता तुम्हें, है ना, मतलब ये वाली चीजें हैं। तो ये जेंडर स्टीरियोटाइप का एग्जाम्पल है। ओके, नेक्स्ट देखते हैं। Gender roles are created by the interaction between individual communities and their environment. Which perspective uh, follow the statement? अब देखो जेंडर के कुछ पर्सपेक्टिव्स होते हैं, ये तीनों ही कुछ पर्सपेक्टिव हैं जेंडर के, ठीक है। इनमें से एक फेमिनिस्ट भी होता है, वो हमने नहीं लिखा, फेमिनिस्ट पर्सपेक्टिव भी होता है। Ecological perspective, biological perspective, sociological, यानी कि पारिस्थितिकी परिप्रेक्ष्य, जैविक परिप्रेक्ष्य और समाजशास्त्रीय परिप्रेक्ष्य, ठीक है। तो लिंग भूमिकाएं व्यक्तियों, समुदाय और उनके वातावरण के बीच बातचीत द्वारा, मतलब अंत्यक्रिया कह सकते हैं इसको, ठीक है, अंत्यक्रिया द्वारा अपनाई जाती है। तो इसको हम क्या कहते हैं, ये कौन सा परिप्रेक्ष्य जो है इसके बारे में बात करता है कि ऐसा होता है कि भाई लिंग भूमिकाएं जो व्यक्ति जब अपने समुदाय से मिलता है उसके बाद उसके जो वातावरण के बीच जो अंत्यक्रिया होती है उसके बाद जो है जेंडर रोल्स हमें लर्न हो जाते हैं, ये लिंग भूमिकाएं हमें लर्न हो जाती है कि ठीक है ये मेरा रोल है, मुझे ये रोल निभाना है, ठीक है। तो बताओ फटाफट से अगर आपको पता है तो।
देखो जो इसका करेक्ट ऑप्शन होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। इकोलॉजिकल पर्सपेक्टिव कहता है ये, पारिस्थितिकी परिप्रेक्ष्य ये कहता है कि भाई आपका जो वातावरण होता है या आपका कम्युनिटी हो गई, आपका इंटरेक्शन हो गया लोगों से या फिर कम्युनिटी से, इन सब का रोल बहुत इंपॉर्टेंट होता है ये जेंडर रोल्स लर्न करने में, ठीक है। जेंडर रोल्स जो है क्रिएट किए जाते हैं इन तीनों चारों चीज़ें से। भाई व्यक्ति जो है जब इंटरेक्ट करता है अपने समुदाय से, ठीक है, अपने एनवायरनमेंट से, तब उसका जो रोल है बहुत गहरा हो जाता है, वो सीखता भी नहीं इन रोल को इसी तरीके से। ये कहता है इकोलॉजिकल पर्सपेक्टिव। अगर बायोलॉजिकल की बात करें तो बायोलॉजिकल पर्सपेक्टिव यानी कि जैविक परिप्रेक्ष्य ये कहता है कि भाई जो लड़कियां होती है फिर जो फीमेल्स होती है उनके अंदर नेचुरली ही भाई बायोलॉजिकल रूप में उनके अंदर ऐसी चीजें होती हैं कि वो अपने जो जेंडर रोल्स हैं उनकी तरफ झुकाव होता है उनका ना, देखभाल हो गया, केयर हो गया, मतलब ये लड़कियों में बायोलॉजिकली होता है, ये बायोलॉजिकल पर्सपेक्टिव बात करता है। अब आते हैं सोशियोलॉजिकल के बारे में, तो सोशियोलॉजिकल कहता है कि जो सोसाइटी होती है ये क्रिएट करती है इन जेंडर रोल्स को। ये कहते हैं सोशियोलॉजिकल पर्सपेक्टिव। देखो क्या कहता है ये, बेसिकली कहता है कि ये सिखाया जाता है, मतलब ये जेंडर रोल जो है सिखाए जाते हैं सोसाइटी में, है ना, ये अपने आप से इंटरेक्शन से या इन चीजों से नहीं आता है, ये आपको प्रॉपरली सिखाया जाता है कि आपको ऐसे बिहेव करना है, ऐसे बिहेव करना है, और सोसाइटी इसको सिखाती है, ठीक है। फेमिनिस्ट पर्सपेक्टिव कहीं ना कहीं इसके अंदर ही आता है, वो इसमें बहुत आ, मतलब फेमिनिस्ट पर्सपेक्टिव जो है बहुत डीप में चले जाते हैं, ठीक है, वो मतलब आपके एग्जाम लायक नहीं है, इसलिए मैंने आपको ज्यादा नहीं समझाया उसके बारे में। तो सोशियोलॉजिकल पर्सपेक्टिव जो है वो ये कहता है कि नहीं, सोसाइटी में लर्न किए जाते हैं, याद किए जाते हैं, जैसे हम पढ़ते हैं ना कोई चीज को, ऐसे ही आपको सिखाया जाता है, आप लर्न करते हैं यहाँ पे, ठीक है। जबकि इकोलॉजिकल कहता है कि नहीं, यहाँ पे इंटरेक्शन होता रहता है, होता रहता है, तो धीरे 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 हम अपने आप लर्न करने जाते हैं। देखो अब हम कहें तो भाई दोनों का ही है ना, दोनों का इफेक्ट होता है, हम लर्न भी, कुछ चीजें हम लर्न करते हैं, कुछ हमें अपने आप एनवायरमेंट से आ जाती है, जो हमारा समाजीकरण जिस तरीके से होता है तो हम लोग उस चीज को एक तरह से गहनता के साथ जो है लर्न करते जाते हैं। ओके, तो option number A is the correct option of question number five. हो सकता है आप लोगों ने ना भी पढ़े हों, है ना, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है कि सबने पढ़े होंगे। तो बस मैंने, मेरा मतलब यही था कि आपको थोड़ा सा इंट्रोडक्शन हो जाए इन चीज़ों का कि कुछ ऐसी चीज़ें भी होती हैं जो पढ़नी ज़रूरी हैं। ओके, नेक्स्ट है aim to address the immediate needs of women and man for improving the lives of women. ठीक है भाई, महिलाओं के जीवन में सुधार के लिए महिलाओं और पुरुषों की तात्कालिक आवश्यकताओं को संबोधित करने के उद्देश्य को हम क्या कहते हैं, है ना, हिंदी में आप लोग पढ़ लीजिए और इसका मतलब तो खैर इजी है भाई, महिलाओं के जीवन में सुधार करना है पहली चीज तो ये, फिर महिलाओं और पुरुषों की तात्कालिक आवश्यकताओं को संबोधित करने का उद्देश्य है, इन दोनों की आवश्यकताओं को सम, मतलब संबोधित करने का उद्देश्य है जिससे जब महिलाओं के जीवन में है सुधार लाया जा सके। तो इसको हम कौन कौन से टाइप की नीड्स कहते हैं ये आपको बताना है। यहाँ पे क्वेश्चन में है रणनीतिक लिंग जरूरत, विकासात्मक लिंग जरूरत, व्यावहारिक लिंग जरूरत या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं, ये आपको बतानी है। देखो अब इसका जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी। ये आती है आपकी प्रैक्टिकल जनरल नीड्स में आती हैं, ठीक है। देखो प्रैक्टिकल जनरल नीड्स क्या होती है कि यहाँ पे ये है कि विमेन को जो है एक्सेस होना चाहिए एजुकेशन पर, ठीक है, उसके बाद हेल्थ पर, एम्प्लॉयमेंट पर, वाटर सैनिटाइजेशन, इन सब पर जो है विमेन का भी अधिकार होना चाहिए, मैन का भी अधिकार होना चाहिए। दोनों का आप अधिकार एक लेवल में कर दीजिए तो आपको क्या होगा कि महिलाओं के जीवन में बहुत ज्यादा सुधार हो जाएगा, क्योंकि ऑब्वियसली वो बहुत पिछड़ चुकी हैं।
अब अगर हम बात करें स्ट्रेटेजिक जेंडर नीड्स की, जैसे कि इसको कहते हैं रणनीतिक लिंग जरूरतें, तो इसमें क्या होता है कि ये कहते हैं कि आप जो अनइक्वल जितना भी डिस्ट्रीब्यूशन है, रिलेशनशिप्स है ना पावर की विमेन और मैन के बीच में, उसको ही ट्रांसफॉर्म कर दो एकदम से, है ना, मतलब डिवीजन सा ला दो एक तरह से, ताकि जो है ये मैन जो है इन्होंने जितना भी किया है उसके लिए इनको भरना भी पड़े एक तरह से कह सकते हैं, या फिर वुमेन को जो है थोड़ी ज्यादा पावर भी दे सकते हैं। जैसे कि आप देखो डिवीजन ऑफ लेबर, लेबर किया जाता है, ठीक है। उसके बाद हम कह सकते हैं लीगल राइट्स भी इंक्लूड कर दिए जाते हैं विमेन को कि आप इनको सजा दो, है ना, अगर ये आपके साथ कुछ बुरा करते हैं तो आप सजा दो इनको, तो ये आपका स्ट्रेटेजिक में आ जाता है। डोमेस्टिक वायलेंस हो रहा है तो आप इनको सजा दो, ठीक है, ये वाली चीजें होती हैं। जबकि यहाँ पे कहा जाता है प्रैक्टिकल नीड में कहा जाता है जो प्रैक्टिकल लाइफ में आपका हेल्थ है, सैनिटाइजेशन है, एजुकेशन है, इन सब चीजों में इनको भी बराबर भागीदारी चाहिए, मतलब दोनों को जो है उनकी दोनों की लाइफ को आपको सुधारना है ताकि ऑटोमेटिकली जो है विमेन की लाइफ में भी सुधार आ जाएगा, ठीक है। तो ये थी आपके प्रैक्टिकल नीड्स। देखो डेवलपमेंटल जेंडर नीड्स ऐसा मैंने कुछ पढ़ा नहीं है, मैंने दो टाइप की जेंडर नीड्स पढ़ी है, स्ट्रेटेजिक जेंडर नीड्स और प्रैक्टिकल जेंडर नीड्स, इसीलिए आपको बताया मैंने ऑप्शन में, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट जो है आपका फिर से आपका inclusive education, particularly inclusive education पर है, ठीक है। जेंडर के बारे में मैंने आपको थोड़ा काफी बता दी। ये इससे पहले के जो क्वेश्चन थे सिक्स क्वेश्चन वो मैंने फ्रेम किए थे, अब ये आपके एग्जाम में क्वेश्चन आए हुए हैं, ये देखते हैं। The process by which efforts are made to ensure opportunities for old for all regardless of their background और whatever the index of diversity भी, वह प्रक्रिया जिसके द्वारा पृष्ठभूमि की परवाह किए बिना पुराने पुराने अवसरों को सुनिश्चित करने के प्रयास किए जाते हैं, चाहे विविधता का सूचकांक कुछ भी कह, कहता हो। मतलब आपका डाइवर्स डाइवर्सिटी किसी भी तरह की हो कोई फर्क नहीं पड़ता, बस आपको ये है कि आपको सभी अपॉर्चुनिटीज मिलनी चाहिए, ठीक है। मतलब वो जो पुरानी चीजें जो हर किसी को पहले मिलती आ रही है लेकिन कुछ बच्चों को नहीं मिल पाई थी या कुछ लोगों को नहीं मिल पाई थी, अब वो सबको देनी है, ठीक है, भले ही विविधता किसी भी प्रकार की हो। तो इसको हम क्या बोलते हैं, ये आपको आंसर करना है, ठीक है। इसको हम क्या बोलते हैं, सेग्रीगेशन बोलते हैं। देखो अलगाव तो होगा ही नहीं, ये तो आप देखते समझ गए होंगे, है ना। Social inclusion, right to education या फिर सोशल इंटीग्रेशन। देखो इसकी पर्टिकुलर, ये थे पर्टिकुलर डेफिनेशन उठाई है मैंने ये, ठीक है। तो इस पर्टिकुलर डेफिनेशन का मतलब होता है सोशल इंक्लूजन, ठीक है। मतलब अब तक जो है जितने भी लोग, भले पिछड़े लोग हों, डिसएडवांटेज्ड बच्चे हों, डिसेबल्ड बच्चे हों, जो भी हो, जिनको भी अभी तक एक्सक्लूड किया जाता था, उन सभी को जो है बिना डाइवर्सिटी की परवाह किए उन्हें एक ही क्लासरूम में लाना है आपको, ठीक है। और इसको मतलब एक ही कैटेगरी में लाना है और उनको पढ़ाना है, ठीक है। उनको इवन अपॉर्चुनिटीज जितनी भी हैं, चाहे वो खेल में हो चाहे पढ़ाई में हो, सारी इक्वली इंश्योर करनी है आपको, सुनिश्चित करनी है, वो है आपका सोशल इंक्लूजन, ठीक है। Option number B is the correct option and this question was asked in DSSB exams, PR, DSSB PRT का एग्जाम था कोई, ठीक है, उसमें ये पूछा गया था जो ऑनलाइन एग्जाम हुए थे। नेक्स्ट है which of the following Statement is not true with the reference to the principle of inclusive education. देखो इंक्लूसिव एजुकेशन के कुछ प्रिंसिपल्स होते हैं जिसमें आपकी चाइल्ड सेंटर्ड एजुकेशन या डाइवर्सिटी को जो है केटर करना होता है, जितनी भी चीज़ें होती हैं, तो उसमें इनमें से कोई एक जो है वो ट्रू नहीं है, मतलब सच नहीं है, वो आपको बताना है। तो I hope कि आप इसका आंसर कर पाएंगे। ये क्वेश्चन थोड़ा ईजी है। Inclusive education is about access and equity for all students, ठीक है भाई, इक्विटी यानी कि समता बोलते हैं इसको हिंदी में, समता और पहुंच जो है वो सभी को होनी चाहिए, बिल्कुल होनी चाहिए। Teaching and learning should vary according to the strength of individuals. देखो मैंने हमेशा कहा है कि आपको बच्चे की स्ट्रेंथ पर ध्यान देना है, है ना, कि वो उसकी स्ट्रेंथ क्या है उस पर फोकस कीजिए और फिर उसकी टीचिंग लर्निंग कीजिए, ठीक है। तो ये इंडिविजुअल स्ट्रेंथ पर हमें ध्यान देना है। ऑल, uh, चिल्ड्रन कैन लर्न, ये भी धारणा में बनाकर चलनी है कि सारे बच्चे जो है पढ़ सकते हैं, है ना, कोई भी ऐसा बच्चा नहीं है जो नहीं सीख सकता है। सपोज कोई बच्चा देख नहीं सकता तो आप ये नहीं कह सकती वो सीख नहीं सकता, वो सीख सकता है, उसको आपकी असिस्टेंस की जरूरत है, आपके प्यार की जरूरत है। नेक्स्ट है inclusion provide support for learning and school attendance. तो भाई इंक्लूसिव एजुकेशन लर्निंग में सपोर्ट करता है, साथ ही साथ स्कूल अटेंडेंस में भी सपोर्ट करता है कि भाई उपस्थिति दर्ज करा देता है, ये बहुत बड़ी बात है। तो भाई ये इसका बेसिक प्रिंसिपल नहीं है, ठीक है। तो D is the wrong answer, मतलब रॉन्ग है क्वेश्चन के अकॉर्डिंग, लेकिन वैसे ऑप्शन सही है डी। ओके, तो option number D is the correct answer. अब नेक्स्ट देखते हैं, which of the following is not a working policy to honour educational opportunities. भाई शैक्षिक अवसरों को सम्मान करने की एक इनमें से जो है प्रॉपर कार्यनीति नहीं है, ये आपको बताना है कि कौन सा है। भाई लड़कियों की शिक्षा पर जोर दिया जाना चाहिए, विशिष्ट बच्चों के लिए विशेष शिक्षा, पिछड़े वर्गों में शिक्षा को विकसित करने के लिए गहन प्रयासों की आवश्यकता है, शैक्षिक सुविधाओं के प्रावधान में क्षेत्रीय असंतुलन को सही किया जाना चाहिए। ठीक है, आप बताओ कि आपको क्या लग रहा है इसका आंसर, फिर मैं आपको बताती हूँ। देखो वैसे तो आसानी क्वेश्चन है लेकिन थोड़ा आप कंफ्यूज हो सकते हैं, तो चलिए देख लेते हैं एक बार। तो इसमें जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो होगा option number B. Okay, B क्यों होगा भाई? आपको पता है कि हम इंक्लूसिव एजुकेशन की बात करते हैं। इंक्लूसिव एजुकेशन में बच्चा सभी के साथ पढ़ेगा, उस पर स्पेशल अटेंशन देनी है, ठीक है, उसको स्पेशली एजुकेट नहीं करना है अलग से, उसको स्पेशल अटेंशन देनी है, उसमें आप स्पेशल एजुकेटर की हेल्प लेंगे, जो मेन टीचर होगा ना वही हेल्प लेगा, ठीक है, थोड़ी सी स्पेशल एजुकेशन एजुकेटर की। ऐसा नहीं कि आपने स्पेशल एजुकेशन बच्चे की स्टार्ट कर दिया कि नहीं इसको स्पेशल एजुकेशन, पहले ना स्पेशल स्कूल्स होते थे, अब वो स्कूल्स वाला आइडिया जो है वो ड्रॉप कर दिया इंक्लूसिव एजुकेशन के बाद कि स्पेशल स्कूल हम बनाएंगे नहीं, क्योंकि इससे क्या होता है, सेग्रीगेशन होता है, अलगाव होता है बच्चों का, बच्चे जो है बाकी बच्चों से कट जाते हैं, जो स्पेशल बच्चे होते हैं उनका कटाव हो जाता है, अलगाव हो जाता है दूसरे बच्चों के साथ, तो वो हम नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो ये नहीं होगा। Option number A C D जो है तीनों ठीक है। भाई गर्ल्स को भी एम्फेसाइज करनी है उनके एजुकेशन को भी, जो पिछड़ी मतलब जो नहीं ले पाई थी या जो अब तक जो है उनको जो अपॉर्चुनिटीज नहीं मिलती है उनको एम्फेसाइज करना है, है ना, एफर्ट्स करने हैं आपको ताकि बैकवर्ड बच्चों को आगे लेके जाया जा सके। या फिर रीजनल इंबैलेंसेस होते हैं, किसी क्षेत्र में बहुत कम शिक्षा के अवसर होते हैं, किसी में बहुत ज्यादा होते हैं, तो ये इंबैलेंसेस को आपको दूर करना है, बराबर करना है, ठीक है। तो option number B is the correct option.
Next and the last question is giving equal opportunities to girls and boys in sports, punishing without gender discrimination, using gender neutral language are some of the strategies that should be used by teachers. अब देखो, खेल कूद में लड़कियों को समान अवसर देना, लैंगिक भेदभाव के बिना दंड देना, लिंग निरपेक्ष भाषाओं का आप इस्तेमाल करेंगे, तो ये जितनी भी स्ट्रेटजीज आपके द्वारा यूज की जा रही हैं ये किस लिए की जाती है ये बताना है। जेंडर बायस बायसनेस में यूज की जाती हैं, सेंसिटिविटी फैलाने के लिए, संवेदनशीलता लाने के लिए, जेंडर इक्वालिटी या जेंडर एजुकेशन। ये सारे जो ऑप्शंस हैं आपको कंफ्यूज करेंगे, लेकिन आपको एग्जैक्ट आंसर निकालना है। देखो अब यहाँ पर जो है रणनीतियां हैं, ये कुछ ये यूज हो रही है रणनीतियां, ये क्यों रण, रणनीतियां यूज हो रही हैं टीचर के द्वारा, ठीक है, किस लिए कर रहा है वो, क्या लाने के लिए अपनी कक्षा में, ये आपको बताना है। तो I think you can answer this question also. तो बताइए फटाफट से क्या आंसर होगा टेंथ का। देखो टेंथ का जो आंसर होगा वो होगा option number C, gender equality, ठीक है, इक्वालिटी कह सकते हैं, समानता। आप कक्षा में ये सारी चीजें कर रहे हो ताकि आप कक्षा में समानता लेके आओ, है ना, लैंगिक समानता आप लेके आओ। आप इसलिए नहीं कर, आप यहाँ पे स्पेशली सेंसिटाइज करने के लिए नहीं कर रहे हो। सेंसिटाइजेशन में हो सकता है कि आप बच्चों को इन्वॉल्व करो कहीं पे ना, आप ग्रुप्स बनाओ, आप मिक्स्ड ग्रुपिंग कर दो, ठीक है, आप उसके बाद कोई काम दे रहे हो बच्चे को, ठीक है, कि आप उसमें जो आप सपोज आपने एक स्टोरी पढ़ा दी, ठीक है, आप उसके बाद बच्चे को सोचने पर मजबूर कर रहे हो कि बताओ इसमें ऐसा हुआ है तो क्या ये ऐसा हुआ होना चाहिए या नहीं होना चाहिए। ये होती है आपकी जेंडर सेंसिटाइजेशन। अब जेंडर बायसनेस तो यहाँ पर हो नहीं रहा है, जेंडर एजुकेशन नहीं दी जा रही है, लैंगिक शिक्षा नहीं दी जा रही है, आपको यहाँ पे समानता दिखाई जा रही है, दिखाई भी जा रही है और सिखाई भी जा रही है। This is gender equality, okay. तो option number C is the correct option. आपको सेंसिटिविटी में डाउट हो सकता है, तो गाइस ये सेंसिटिविटी नहीं होगी, ये पर्टिकुलरली संवेदनशीलता नहीं हो रही है। हमें इन चीजों से आपको संवेदनशीलता हो सकती है, आपको आए, लेकिन हो सकता है ना भी आए। यहाँ पर टीचर जो है आपको यहाँ पे सेंसिटाइज नहीं कर रहा है, आपको obviously it can be a part of sensitization, लेकिन यहाँ पे पर्टिकुलरली क्या चीज हो रही है, मैं फिर से कहती हूँ ये क्वेश्चन एक स्पेसिफिक क्वेश्चन है, विशिष्ट क्वेश्चन है, इसके अकॉर्डिंग जवाब देना। तो इसका सही आंसर होगा option number C, gender equality, ठीक है। I hope कि आपको आज के क्वेश्चन अच्छे लगे होंगे, एंड अच्छे लगे तो गाइज आप प्लीज़ कमेंट ज़रूर कर देना। और दूसरी चीज़ ये है कि अपना स्कोर जो है वो भी कमेंट कर दिया करो, ठीक है। कई बार टाइम नहीं हो पाता है मेरे पास, मैं नहीं पढ़ पाती हूँ, लेकिन कोशिश करती हूँ कि पढ़ लूँ, लेकिन आजकल कुछ ज़्यादा ही बिजी चल रही हूँ तो थोड़ा सा स्केड्यूल जो है इधर उधर हिल जाता है, ठीक है, कोई बात नहीं। खैर जुड़े रहेंगे आपके साथ और आप भी पढ़ते रहिए, बढ़ते रहिए, स्वस्थ रहे, सुरक्षित रहे। And thank you for watching the Zorawar classes.